नबश्कार दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है और आज के टेक्नाओं की इस लेटस्ट एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं नार्जो 20 सीरीज के बारे में दोस्तों रियल में की नार्जो सीरीज काफी जड़ा पॉपलर हुई है अपने फीचर्स को लेकर और यहाँ पर फीचर्स जो आपको दिये जाते हैं वो बजट में रहकर दिये जाते हैं और ऐसे में अभी बात निकल के आ रही है नार्जो 20 के बारे में कि यहाँ पर 3 फोन ल आपके लिए तो दोस्तों यहाँ पर पहला फोन जो निकल के आता है वो रहता है आपका नार्जो 20 प्रो यहाँ पर जब नार्जो 10 आया था तो इसकी अन्बॉक्सिंग भी मैंने करें थी और हो सकेगा तो इनकी भी अन्बॉक्सिंग हम करेंगे लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें इसके features के बारे में तो ये जैसा कि बोला भी गया नाजो 20 Pro तो एक तरीकी से pro version हो जाता है यहाँ पर आपको 6.50 inches की full HD plus के resolution वड़ी display देखने को मिल जाएगी साथ में MediaTek Helio G95 processor देखने को मिल गया है यानि कि एक तरीकी से gaming processor यहाँ पर आपको 2 megapixel के रहेंगे तो ये चीज़ भी यहाँ पर बैटरीन देखने को मिली है अब कुछ-कुछ मुझे इसकी specifications match करती हुई लग रही है Redmi के किसी phone से शाहिद मुझे याद नहीं आ रहा है अगर आपको याद आ रहा हो तो बताइए Note 8 में भी कुछ-कुछ ऐसी ही specification आपको दे रखी थी और Note 10 की बात करें तो उसमें भी कोई खास अंतर देखने को नहीं मिला था तो ये Note 8 और Note 9 के बीच का कहीं मुझे लग रहा है लेकिन processor यहाँ पर थोड़ा सच्छा दे रखा है तो मुझे ऐसा लगता है इसमें कुछ बहुत information उपा नीचे हो सकती है लेकिन अगर ऐसा हो रहा है तो मुझे ऐसा लगता है कि ये phone आगे आने वाले समय में Realme की ही ऐसी तैसी करेगा क्योंकि Realme 7 की अगर बात करें तो यहाँ पर भी आपको काफी ऐसी फीचर देखने को मिले थे लेकिन 7 Pro की बात करें तो वहाँ पर आपको 65W की charging मिल गई थी तो ये phone कहीं न कहीं Realme 7 Pro को ही target करता हुआ नजर आएगा तो जिनका बजट जादा नहीं होगा जिनको बहुत हाइफाई क्यामरा नहीं चाहिए तो वो कहीं न कहीं इस phone की तरफ attract हो सकते है तो आप भी बताईए आपको ये phone कैसा लगा है अगला जो series में आता है वो आता है नाजर 20A ये भी एक budget phone रहेगा यहाँ पर आपको 6.50 inches की display देखने को मल जाएगी लगबग लगबग चीज़े वहीं आपकी रहेंगी प्रॉसेसर यहाँ पर snap dragon 665 मिलेगा सेलफी camera 8 megapixel करेगा साथ में rear cameras में रहेंगे वो आपके 12 plus 2 plus 2 megapixel की यानि की triple cameras आपके रहते हैं RAM यहाँ पर आपको थोड़ी सी नीचे देखने को मिलेगी तो यह चीज़ यहाँ पर थोड़ी सी मज़दार रहती है इसके बाद series में आता है Narzo 20 जो कि एकदम simple रहेगा और यह बहुत ही ज़दा मतलब एक तरी के आप समझ सकते हैं 10,000 के आसपास देखने को मिलने वाला है display size वही रहेगा MediaTek G85 processor देखने को मलता है और साथ में यहाँ पर अभी इसका selfie camera के बारे में clear नहीं है लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है इसका selfie camera 8 megapixel का ही हो सकता है बाकी कुछ बहुत गरबड हो सकती है information उपर नीचे हो सकती है क्योंकि अभी सिर्फ product किया जा रहा है अभी company की तरफ से कुछ भी official नहीं का आ गया है लेकिन जो उड़ती उड़ती खबर आ रही है वही मैं आपको बता देता हूँ नार्जो 20 में आपको triple cameras देखने को मल जाने वाले है जो कि 48 plus 8 plus 2 megapixel के रहेंगे जो कि अपने आपने एक सोचने वाली बात है triple cameras with 48 megapixel के sensor के साथ तो ये information थोड़ी से मुझे हजम नहीं हो रही है तो अगर आपके पास कोई और भी information है तो आप comment करके मुझे बताईएगा साथ में यहाँ पर आपको 6000 mh की battery देखने को मिलने वाली है तो काफी सारी और भी बहुत सारी यहाँ पर information है जिनने आप चेक कर सकते हैं लेकिन जो कमाल की चीज़े थी मैंने सारी की सारी आपको बता दी है तो फटाफ़ट price के बारे में बात कर लेते हैं चुकि price को लेकर काफी ज़्यादा यहाँ पर sensor है कि क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए लेकिन मैं predict करता हूँ बाकि आप भी मुझे बताओ कि आपके साब से इसका price क्या होना चाहिए सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पर Narzo 20 Pro की तो यहाँ पर जो pricing लग रही है वो मुझे लग रहा है कि इसका price मेरे ख्याल से 14,000 के आसपास बैठ सकता है 14,000 मेरे ही साब से sufficient रहेगा यहाँ पर quad cameras भी है 16 megapixel का है और charging अगर 65 watt की है तो यकीनन यह 14,000 के आसपास ही रहेगा क्योंकि फिर इसे कम जाने का सवाल नहीं होडता है और उपर जाने का तो खेर बिल्कुल भी नहीं होडता है क्योंकि फिर कहीं नहीं फिर आदमी 7 pro की तरह भाग जाएगा तो यह 20 pro का price मुझे लग रहा है 14,000 बाकि आप कमेंट करो आपके साब से क्या होगा 21 का price अगर हम देखे तो यह मुझे ऐसा लगता है लगभग होना चाहिए लगभग 12,000 के आजपास हो सकता है लेकिन जो इसका price मुझे 12,000 के आजपास लग रहा है और 20 का price मुझे 10,000 के आजपास देखने को मिल सकता है तो यह सारी चीज़ों यहाँ पर रहेंगे यह phones आपको देखने को मिल जाएंगे लगभग 21 तारी के आजपास यह देखने को मिल सकते है 21 सितंबर को जो इसकी launch date है और अभी confirm नहीं है लेकिन confirm होते ही मुझे ऐसा लग रहा है 21 तारी को ही आएंगे तो यह चीज़ यहाँ पर देखने को मिली है उमीद है आपको यह episode काफी interesting लगा होगा और कोई information मिली हो तो वड़ाफाट चैनल को subscribe करेगा और tech now series को follow करते रहेगा ताकि इसी तरीके से मज़ेदार information साब तक पहुंसती रहे information थोड़ी बहुत उपर नीचे हो सकते हैं जिसके लिए आप एक बार इंटरनेट पर verify कर सकते हैं सारी चीजों को यह सिर्फ एक प्रेडिक्टर था कि क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए बाकि आप भी अपनी सुझाओ और राय हमें comment box में बता सकते हैं तब तक के लिए आज की इस एपिसोड में इतना ही नमस्कार दोस्तों जहिंद वंदे मातरम